नमस्ते, Boblyz Cafeteria में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और अपने अपने घर पर सुरक्षित होंगे। अभी कुछ दिन के अंदर आम का सीज़न ख़त्म होने वाला है, तो आम ख़त्म होने से पहले हम आम के और कुछ डिशेस बना लेते हैं। तो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Mango Boondi यानी आम रस से भरी हुई बूंदी की रेसिपी। तो चलिए अभी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बड़े से मिक्सिंग बाउल के अंदर हम एक कप बेसन को छान के ले लेंगे। छानना इसीलिए ज़रूरी है ताकि जब हम बेसन का बैटर बनाएंगे उसमें कुछ भी लम्ब्स ना पड़े। उसके साथ हम एक कप आम के रस को भी छान के ले लेंगे। छानना इसलिए ज़रूरी है ताकि उसके अंदर अगर कुछ भी रेशे वगैरह रह जाता है तो छानने की वजह से वो भी निकल जाएगा, इसीलिए आम रस को भी छानना ज़रूरी है। फिर दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर उसके अंदर हम धीरे-धीरे करके पानी ऐड करेंगे। पानी आप जितने क्वांटिटी में ज़रूरत पड़ेगी उतने क्वांटिटी का पानी ऐड कीजिएगा। मैं यहाँ पे आधा कप से थोड़े से ज़्यादा पानी ऐड कर रही हूँ। उसके वजह से जो बैटर हमारा बनके तैयार होगा वो ज़्यादा थिक भी नहीं होगा और ज़्यादा थिन भी नहीं होगा। तो उसके बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और उसके अंदर एक चम्मच तेल ऐड कर देंगे। बैटर अच्छे से बनने के बाद हम इसको कवर करके 10 मिनट तक रख लेंगे और उसी टाइम के अंदर हम तेल गरम कर लेंगे। तेल गरम करेंगे और उसके साथ साथ हम बूंदी जिसमें बनाने वाले हैं यानी कि जो बूंदी का जो स्कीमर है उसको अच्छी तरह से तेल लगा के ग्रीस कर लेंगे। ये स्वीट्स बूंद से तैयार होती है, इसीलिए उसका नाम बूंदी है। बूंदी को फ्राई करने के टाइम तेल बिल्कुल भी ठंडा नहीं होना चाहिए, एकदम गरम तेल में बूंदी को फ्राई करना चाहिए। बूंदी को बस एक मिनट के अंदर फ्राई होने के बाद हम इसको इस तरह से निकाल देंगे और फिर सेकेंड बैच डालेंगे। लेकिन हर बार हम स्कीमर को अच्छी तरह से को, कोई पतला कपड़ा की मदद से या फिर पानी में धो के उसको हर एक बार साफ करेंगे और फिर बूंदी को बना के तैयार करेंगे। हर बार बूंदी बनाने वाले स्कीमर को बूंदी बनाने से पहले उसको अच्छी तरह से धो के अगर नहीं बनाएंगे या फिर पोंछ के नहीं बनाएंगे तो आपका जो बूंदी है वो नीचे ठीक तरह से टपकेगा नहीं, तो आपके जो बूंदी है वो अच्छी तरह से बनेगा नहीं। अगर आपके पास बूंदी बनाने वाला स्कीमर नहीं है तो आप इस तरह से घर पे ये वाला जो स्कीमर होता है ये तो हर घर पे होता है, आप इस तरह से भी बूंदी बना सकते हैं।
लेकिन एक बात हमेशा याद रखिएगा, Boondi बनाने के लिए तेल हमेशा ज़्यादा गर्म होना ज़रूरी है और Boondi को सिर्फ एक मिनट के अंदर उसको निकाल देंगे, नहीं तो Boondi पूरा काला पड़ जाएगा और अच्छा भी नहीं लगेगा खाने के लिए। इस तरह से हम छान के सारा Boondi को तैयार कर लेंगे। ये देखिए सारा Boondi अभी हमारा धीरे-धीरे करके तल के तैयार हो रहा है। इससे पहले भी मैंने मेरे चैनल पे Boondi की रेसिपी अपलोड की हुई है और वो सब प्लेन जो नॉर्मल जो Boondi आती है उसी की रेसिपी है और आज मैं Mango Boondi की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इस तरह से हम सारा Boondi छानने के बाद हम चाशनी की तैयारी करेंगे। चाशनी बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई के अंदर हम डालेंगे थ्री फोर्थ कप चीनी और उसके साथ साथ हम इसके अंदर डालेंगे थ्री फोर्थ कप पानी। अगर आप नॉर्मल Boondi बनाते तो एक कप पानी और एक कप चीनी के अंदर आ जाएगा। उसके साथ हम इसके अंदर डालेंगे वन फोर्थ कप आम का रस। ज़्यादा आम रस मत डालिएगा चाशनी के अंदर, वरना जब Boondi उसके अंदर आप डालेंगे तब Boondi आम रस में पूरा चिपक के रहेगा तो अच्छा नहीं लगेगा खाने में। और उसके साथ साथ हम इसके अंदर थोड़े से नींबू का रस भी डाल देंगे और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी डालेंगे। मैं यहाँ पे कैजू, किशमिश और थोड़े से मगज़ डाल रही हूँ। सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर हम जो फ्राई करके जो Boondi को रखे थे उसी को डाल देंगे। सारे Boondi डालने के बाद हम एक बार उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इंडक्शन का जो फ्लेम है उसको बंद कर लेंगे। ये देखिए कितना रस लग रहा है कि उसके अंदर बहुत सारा रस है, लेकिन कुछ टाइम के बाद, मतलब आधा घंटा एक घंटे के बाद अच्छी तरह से जो Boondi है वो रस को ऑब्जर्व कर लेगा। ये देखिए एक घंटे के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, पूरी तरह से Boondi ने रस को ऑब्जर्व कर लिया है। ये देखिए कितने अच्छी तरह से अभी हमारा आम का Boondi बन के तैयार हो गया है। मैंने जो छोटी-छोटी टिप्स बोली है आप बस उसको फॉलो करके Mango Boondi बनाइए घर पर और आपके अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और साथ ही में अगर मेरी रेसिपीज़ आपको अच्छी लगती है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। तो इसी उम्मीद के साथ आप सबसे अभी विदा ले रही हूँ। फिर मिलते हैं और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए। नमस्ते, गुड बाय, टेक केयर।